Hello students, welcome to Magnet Brains. मैं रूपाली वर्मा। Magnet Brains आपके लिए 100% फ्री एजुकेशन लेकर आता है, तो ध्यान रखिए ये फ्री एजुकेशन आपके बहुत ही फ़ायदे की काम की चीज़ है, तो इसको ग्रहण करते रहिए, अपनी पढ़ाई अच्छे से करते रहिए। हमारा सिर्फ एक यही मोटिव रहता है। इसी फ्री एजुकेशन की श्रृंखला में आज का जो हम वीडियो लेकर आए हैं वो है class 10th hindi course B की हमारी बुक है स्पर्श भाग 2, उसके पद्य खंड का अध्याय है तोप। आज उसका हम लेकर आए हैं most important questions. तो जरा ध्यान से देखिए, क्लास 10th में हमारे दो कोर्स चलते हैं, कोर्स ए और कोर्स बी। कोर्स ए में हमारी दो बुक चलती हैं, क्षितिज भाग 2 और कृतिका भाग 2। उसी तरह कोर्स बी में हमारे पास बुक चलती है स्पर्श भाग 2 और संचयन भाग 2। तो ध्यान रखिएगा कि जो भी आपके कोर्स है उसी के हिसाब से बुक पढ़िएगा। अब जैसे हमने बताया हम कोर्स बी पढ़ा रहे हैं, तो इसकी हमारी मेन पुस्तक है स्पर्श भाग 2। इस स्पर्श भाग 2 को दो खंडों में विभक्त है, पद्य खंड और गद्य खंड। आज हम पद्य खंड का अध्याय कर रहे हैं तोप। ये एक कविता है। इस कविता को हमारे सामने प्रस्तुत किया है वीरेन डंगवाल जी ने। इस कविता में हमने देखा था कि सन अठारह सौ सत्तावन की जो क्रांति हुई थी उस समय की तोप जो है वो कंपनी बाग में रखी हुई। किस समय, एक समय ऐसा था अठारह सौ सत्तावन में जब अंग्रेज़ों ने इसका इस्तेमाल करके भारतीय क्रांतिकारियों की धज्जियां उड़ा दी थी, उनको बहुत सारे क्रांतिकारियों को मार दिया था। लेकिन आज उस तोप की क्या कंडीशन है, वो तोप जो है कंपनी बाग में रखी हुई है, उसके अंदर चिड़िया उछल कूद कर रही हैं, गपशप कर रही हैं, बच्चे उनको घोड़े की तरह सवारी कर रहे हैं। मतलब एक समय वो इतनी शक्तिशाली रही तोप जो है वो आज बिल्कुल ही तरीके से निष्क्रिय हो चुकी है, आज उसका कोई वजूद नहीं है। तो ये कविता बहुत अच्छी थी, इसके माध्यम से उन्होंने हमें बहुत सारी चीज़ों के बारे में बताया कि किसी हर समय नहीं है कि जिस व्यक्ति के पास शक्ति है हमेशा उसी के पास शक्ति बनी रहे। हमेशा शक्ति जो है वो लोगों में बढ़ती रहती है, आगे बढ़ती रहती है। किसी समय जो है बहुत दबंग रहा व्यक्ति, एक समय जो है वो बिल्कुल तरह से निष्क्रिय हो जाता, उसका कोई वजूद नहीं रह जाता। ये इस कविता में हमें कवि ने बताया था। तो इस कविता का हम पूरा लाइन टू लाइन अर्थ समझ चुके हैं, हाँ, और साथ ही साथ हमने इसकी व्याख्या भी करी हुई है। लेकिन इसके अलावा जो है हमारे जो हमने क्वेश्चंस के दो top हमारे पैटर्न हैं, यानी कि एमसीक्यूज वो किया हुआ है और साथ ही कंप्लीट चैप्टर रिवीजन भी किया हुआ है। लेकिन आज जो हम करने जा रहे हैं वो है मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। ये टोटली आपका सब्जेक्टिव बेस्ड क्वेश्चन है, यानी कि इसमें सारे सब्जेक्टिव क्वेश्चंस रहेंगे, वर्णनात्मक प्रश्न रहेंगे। इसमें पिछले कुछ सालों के पूछे गए कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं और आपके कुछ ऐसे क्वेश्चंस भी हैं जो एक्सपेक्टेड हैं कि आगे आ सकते हैं। तो सभी कुछ हमने आपके लिए अच्छे से रेडी किया हुआ है। तो चलिए सॉल्व करने के शुरू करते हैं क्वेश्चंस। ध्यान रखिए कविता बहुत अच्छे से समझना आपको ज़रूरी है, तभी आप जो है प्रश्नों के उत्तर दे सकते हैं, चाहे वो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस हो, चाहे वो आपके सब्जेक्टिव क्वेश्चन या वर्णनात्मक प्रश्न हो।
दोनों ही प्रश्नों के उत्तर जब तक आप पोएम के अर्थ को अच्छे से नहीं समझेंगे नहीं कर पाएंगे। तो पहले उनको समझ लीजिएगा, तब इन क्वेश्चंस को अच्छे से पढ़ना शुरू करेंगे। पहला प्रश्न है, विरासत में मिली चीज़ों की, की बड़ी संभाल क्यों होती है? तोप कविता के आधार पर स्पष्ट करते हुए तोप की विशेषताएं भी दीजिए। दूसरा प्रश्न है, विरासत में मिली चीज़ों को संभाल कर क्यों रखा जाता है? तोप कविता के आधार पर निकले। अब विरासत का मतलब क्या होता है? ऐसा होता है जो आपके दादा या परदादा का रहा हो, मान लीजिए परदादा का था तो परदादा ने दादाजी को दिया, दादाजी ने पिताजी को दिया, पिताजी आपको देंगे और आप फिर अपने बच्चों को देंगे। तो इस तरीके से जो चीज़ पीढ़ी दर पीढ़ी होती है, ये सारी चीज़ों की हम बड़ी संभाल करते हैं, ठीक है, उसको बहुत, क्योंकि इसके साथ हमारे संस्कार, हमारी इमोशंस, उस समय की प्रेजेंट स्थिति, हमारे पूर्वजों की मेहनत, उनके सपने, बहुत कुछ जुड़े होते हैं। इसलिए हम इन सारी चीज़ों को संभालते हैं और उनको रखते हैं। अब जैसे ये इस कविता में हमने देखा अट्ठारह सौ सत्तावन की जो तोप है उसकी बड़ी संभाल करी जाती है। कारण क्या है? ये बताने के लिए कि ये तोप जो है किस समय की है और वो हमें क्या सिखा रही है कि किसी समय इसने कितने लोगों को मारा, लेकिन आज इसमें चिड़िया कूदती हैं, बच्चे कूदते हैं। ये चीज़, ये हमें समय की एक सीख दे रही है। विरासत में मिली चीज़ें हमें अपने पूर्वजों, संस्कारों, अनुभवों और रीति रिवाजों, परंपराओं आदि का स्मरण कराकर यह भी बताती हैं कि हमारे पूर्वजों से कहाँ और कब किस प्रकार की गलतियाँ हुई थी। जहाँ हमें ये सारी चीज़ें बता रही हैं कि वो उनके संस्कार, आदर्श, उनकी परिस्थितियाँ क्या रहीं, वहीं ये चीज़ें भी बताती हैं कि कभी जो हमारे पूर्वजों द्वारा जो गलतियाँ हुई हैं वो हमें सिखा रही हैं ताकि हम इसको दोहराएं नहीं। और उनका क्या परिणाम निकला, उन गलतियों का क्या नतीजा निकला, ये भी बताया जाता है। साथ ही इन गलतियों से बचने और इनके समाधान भी बताती है, यानी कि हम इन गलतियों से किस तरह बच सकते हैं। अगर गलतियों को बता रहे हैं तो इन गलतियों से हम किस तरह बच सकते हैं ये बताया जाता है, और साथ ही साथ इनका समाधान हम किस तरह निकाल सकते हैं ये भी हमें इन विरासतों के ज़रिए पता चलता है। विरासत में मिली चीज़ों की संभाल करने के पीछे निम्नलिखित उद्देश्य हो सकते हैं। पहला है, आने वाली नई पीढ़ी अपने पूर्वजों के विषय में जानकारी रखे, यानी कि जो आने वाली पीढ़ी है वो जाने कि हमारे पूर्वज कैसे थे, क्या था, उनकी क्या सोच थी, उनकी क्या प्रतिक्रियाएं थी, ये सारी चीज़ें जाने, इसलिए इन सारी चीज़ों की संभाल की जाती है। दूसरा है, आने वाली पीढ़ी अपने पूर्वजों के अनुभवों से सीख ले और उनके द्वारा की गई गलतियों को ना दोहराए, यानी कि उन्होंने जो चीज़ें करी हैं वो हमारे लिए बेनिफिशियल हो सकती हैं तो हम उनसे अनुभव ले सकते हैं, हैं ये चीज़ें रहती हैं। और दूसरा, अगर उन्होंने कोई गलती करी है तो हम सीखें कि हम अपने जीवन में वो गलतियाँ ना करें। हम्म तीसरा, पूर्वजों से मिली विरासत की परंपराओं को जाने, समझे और उनका पालन भी करें ताकि ये परंपराएं अगली पीढ़ी को हस्तांतरित हो सकें। तो कहने का तात्पर्य है कि ये जो चीज़ें मिलती हैं ये हमारी पीढ़ी की परंपराओं को बताता है कि हमारी पहले परंपराएं क्या रही, हमारे क्या रीति रिवाज रहे, क्या चीज़ें रही, ये सारी चीज़ें हमको बताता है। तो हमको जो चीज़ें मिली हैं हमने उन परंपराओं को समझा, जाना और उसको हम अपनी आगे आने वाली पीढ़ी को भी दें ताकि वो भी इन परंपराओं का जो है पूरी तरीके से पालन कर सके। तो ये इस कारण से ये सारी विरासतें हमें संभाल कर रखनी होती हैं और ये हमें बहुत सारी सीखें भी देती हैं। तोप की विशेषताएं, अब उसमें एक क्वेश्चन और था कि आपको जो तोप सामने रखी गई है उसकी विशेषताएं क्या हैं। देखिए क्या है, अठारह सौ सत्तावन के स्वतंत्रता संग्राम में इस तोप ने अपने बल पर वीर शूरवीरों को पराजित कर दिया था। हमने आपको बताया अठारह सौ सत्तावन की जो क्रांति हुई थी ये उसमें जो है भारतीय सैनिकों को बहुत ही ज़्यादा आघात पहुंचा था इस तोप के द्वारा। तो उनको वो पूरी मतलब एक बोलेंगे पूरी तरह इस क्रांति को ठप ही करना पड़ा था। यह सैलानियों के लिए आकर्षण का केंद्र बनी हुई है। किसी समय इसने बहुत सारे लोगों को मारा, तो आज क्या है, आने वाले कंपनी बाग में जो सैलानी आते हैं वो उसको देखकर आनंद प्राप्त करते हैं, हम्म, मजा करते हैं। यह अंग्रेजी शासकों द्वारा भारतीयों पर किए गए अत्याचारों का प्रतीक है। साथ ही साथ ये बताता है किस तरह अंग्रेजों ने भारतीयों पर अत्याचार किए थे। तोप के आगे लोगों को बांध के उड़ा देते थे, एकदम परखच्चे उड़ जाते थे शरीर के। तो ये बताता है कि उन लोगों ने किस तरीके से ये अत्याचार किए थे हम लोगों के ऊपर। अब आ गए प्रश्न संख्या दो, कंपनी बाग में रखी तोप क्या सीख देती है। अब हमें क्या सीख दे रही है ये चीज़, ये सीख हमने आपको पहले ही बता दी थी कि किसी समय बहुत ही प्रबल रहा कोई व्यक्ति जो है वो आज किस तरीके से लोगों के आकर्षण का केंद्र बना हुआ है। तो मतलब हर समय एक व्यक्ति जो है शक्तिशाली नहीं रह सकता, कभी-कभी एक समय ऐसा आता है उसका अहंकार, शक्ति सभी कुछ क्षीण हो जाती है। कंपनी बाग में रखी तोप निम्नलिखित सीख देती है। तोप, भाले, गोली, बंदूक आदि अस्त्र शस्त्र चाहे कितने भी विनाशकारी क्यों ना हो, किंतु उनसे न्याय के लिए होने वाले संघर्ष को लंबे समय तक रोका नहीं जा सकता। ठीक है ना, ये सब मानव शक्तिशालियों से सत्तावन की जो अठारह सौ सत्तावन की जो क्रांति हुई उसमें इस क्रांति को रोक तो दिया था लेकिन दबाया नहीं। आगे चल के वो क्रांति और तीव्र हुई और सन उन्नीस सौ सैंतालीस में हमारा देश आज़ाद हुआ। तो कुछ समय के लिए वो सारी क्रांतियां दबाई जा सकती हैं पर हमेशा के लिए नहीं दबाई जा सकती। यह मनुष्य की एकता और लक्ष्य के प्रति जागरूकता ही है जो उन्हें अंत में विजय दिलाती है और अन्याय को पराजय दिलाती है। तो ये इसका भी प्रतीक है कि मनुष्य की एकता और डिवोशन जो होता है उसके टारगेट के लिए वो हमेशा हमें निस्तारण मतलब एकदम उसके लिए हमें जो है डिवोटेड रहना चाहिए, तभी हम अपने लक्ष्य को प्राप्त कर सकते हैं और जो है दुश्मन को पराजित कर सकते हैं।
अत्याचारी कितना भी शक्तिशाली क्यों ना, एक दिन उसका अंत अवश्य होता है। तो अत्याचार करने वाला चाहे जितना शक्तिशाली हो, देखिए अंग्रेजों ने 200 साल तक हमारे ऊपर राज्य किया, इतना उन्होंने अत्याचार किया, लेकिन एक समय ऐसा आया कि उन्हें हमारा देश छोड़कर जाना पड़ा। यानी कि कितना बड़ा अत्याचारी हो, उसका अंत निश्चित है। विदेशी और प्रलोभन देने वालों से हमेशा सावधान रहना चाहिए, क्योंकि बाहर से जो चीज़ दिखाई देती है वह भीतर से कुछ और होता है, जिसका परिणाम हमेशा छल और नुकसान के रूप में होता है। तो जहां ये तोप हमें ये भी बता रही है कि विदेश, विदेशी जो आकर्षण होता है उससे हमें हमेशा बचना चाहिए। वो चीज़ हमें बाहर से जितनी आकर्षक लगती है, अंदर से उतनी ही भयानक होती है और वो हमारी आज़ादी तक को नष्ट कर सकती है। यही तो हुआ था, अंग्रेज़ हमारे यहाँ व्यापार के ज़रिए आए थे, व्यापार करने आए थे। धीरे धीरे उन्होंने एक गांव दो गांव करते करते पूरे भारत पर कब्जा कर लिया और कितना अत्याचार हुआ, हमारे देश को लूट कर ले गए वो। तो इस तरीके से ये हमें बाहर से एक प्रलोभन लेकर आए थे कि बाहर सारी चीज़ें बड़ी अच्छी मिलती हैं, मसाले लेकर आए थे, व्यापार करने आए थे, लेकिन धीरे धीरे उन्होंने क्या किया, कब्जा किया। इसीलिए हमें विदेशी चीज़ों पर इतना यकीन नहीं कर कर स्वदेशी चीज़ों पर यकीन करना चाहिए। प्रश्न संख्या तीन है, तोप को कब कब चमकाया जाता है? तोप कविता के आधार पर लिखिए। अब तोप कविता में क्या बताया गया, पंद्रह अगस्त और छब्बीस जनवरी, यानी कि गणतंत्र दिवस और आपका स्वतंत्रता दिवस, इन दो इस, जो उत्सव रहते हैं उन दौरान जो है इस तोप को बहुत चमकाया जाता है। भारत में पंद्रह अगस्त और छब्बीस जनवरी का बहुत महत्व है। ये दोनों हमारे राष्ट्रीय पर्व हैं। पहला अवसर देश को गुलामी के से आज़ादी दिलाने का, तो दूसरा भारतीय संविधान के लागू होने का प्रतीक है। इसीलिए ये दो अवसर पंद्रह अगस्त और छब्बीस जनवरी हैं जिन पर इस तोप को चमकाया जाता है, क्योंकि इन दिनों, इन दो दिनों में भारत के कोने-कोने से स्वतंत्रता की खुशियों की लहर दौड़ती है। ये दो हमारे राष्ट्रीय पर्व हैं। इन राष्ट्रीय पर्व में क्या होता है, मतलब हम ये समझाते हैं कि हमारे राष्ट्र का कितना महत्व रहा। इसलिए ये तोप हमें बताती है कि हमारे जो सीख हमने अभी पिछले क्वेश्चन में पढ़ी वो सारी सीखें हमें इस दौरान समझनी है, जाननी है। इसीलिए ये सारी ये तोप हमारे सामने रखी जाती है, उस दौरान चमकाई जाती है और हमें ये सीख दोबारा याद दिलाई जाती है। प्रश्न संख्या चार है। अब यहाँ पर कुछ पंक्तियां दी गई हैं, देखिए क्या। अब तो बहरहाल छोटे लड़कों की घुड़सवारी से अगर यह फारिग हो तो उसके ऊपर बैठकर चिड़िया ही अक्सर करती हैं गपशप। अब इन पंक्तियों का भाव क्या है? अब क्या जो ये तोप कंपनी बाग में रखी है, ये वहां पर आने वाले सैलानियों के जो बच्चे हैं वो उस पे तोप पर बैठकर घुड़सवारी करते हैं। तो वही चीज़ बताई कि अगर ये तोप इन बच्चों की घुड़सवारी से फ्री भी हो जाती है, यानी कि ये बच्चे जब इस पर घुड़सवारी नहीं करते तो ये जो छोटी-छोटी गौरैया होती हैं, जो चिड़िया होती हैं, वो इसके अंदर या ऊपर बैठकर जो है वो गपशप किया करती हैं। तो यहाँ देखिए क्या है, पहले ये तोप कितनी भी विनाशकारी क्यों ना हो, किंतु आजकल तो यह खिलौने के रूप में काम कर रही है। भाई एक समय ऐसा था गोला डाल दो तो लोग डरते थे, फट जाएगा, तो वो बहुत विनाशकारी नहीं, मगर आज क्या है, बच्चे इसे खिलौने की तरह इस्तेमाल कर रहे हैं। अब बच्चे इस तोप पर बैठकर घुड़सवारी का आनंद लेते हैं। जब कभी इस पर बच्चे सवारी नहीं करते तो उस समय चिड़ियां इस पर बैठकर आपस में गपशप करती हैं। अब कोई भी इससे भयभीत नहीं होता। तो कहने का तात्पर्य क्या है कि पहले जब बहुत विनाशकारी थी, सब इससे डरते थे, लेकिन आज ये क्या है, बिल्कुल शांत है, इस पे कोई इसका इस्तेमाल नहीं होता। अब क्या है, अब इसको लोग खिलौनों की तरह इस्तेमाल करते हैं, चिड़िया गपशप के लिए एक प्लेस मानती हैं, यानी कि अब ये बिल्कुल भी भयभीत कोई इससे नहीं होता। क्यों? क्योंकि अब ये अपने उस प्रचंड रूप में है ही नहीं। अब फिर कुछ पंक्तियां हैं क्या, वे बताती हैं कि दरअसल एक दिन तो होना ही है उसका मुंह बंद। इन पंक्तियों का भाव क्या है? अब इस ये तोप जो रखी है वो दरअसल ये बताती है कि जितना भी अत्याचारी व्यक्ति हो, है ना, किसी भी कितनी भी बड़ी तोप हो, अर्थात यानी कि जितनी भी बड़ी तोप हो, एक दिन उसका मुंह बंद होना होता है। अर्थात क्या है, चाहे जितना भी अत्याचारी व्यक्ति हो, एक समय आता है कि उसका अंत हो जाता है, उसका वो जो विनाशकारी स्वरूप है वो समाप्त हो जाता है। अभी पंक्ति क्या है, इस तोप पर चिड़िया गपशप करके, गौरैया तोप के मुंह में भयहीन घुस कर तथा बच्चे इस पर घुड़सवारी करके मानो ये बताते हैं कि चाहे तोप कितनी भी बड़ी क्यों ना हो, एक ना एक दिन उसका मुंह बंद हो ही जाता है। कवि इस बात को स्पष्ट करना चाहता है कि किसी समस्या का समाधान विनाशकारी तोप के पास तो बिल्कुल नहीं है। तो यहाँ पर कहने का मतलब यह है कि आपके पास अगर कोई समस्या है तो उसको आप आतंक, डर या विनाश से उसको हल नहीं कर सकते हैं। तो यानी कि आप जितने भी बड़े अत्याचारी हों, आपका विनाश एक दिन शांत हो ही जाएगा। क्यों? क्योंकि कोई भी समस्या का हल शांति से निकलता है, विनाश से नहीं निकलता है। प्रश्न संख्या छह है, उड़ा दिए थे मैंने अच्छे अच्छे सूरमाओं के धज्जे। तो यहाँ पर इन पंक्तियों का भाव क्या है, किसने? तोप ने जो है बड़े बड़े सूरमाओं की धज्जियां उड़ा दी थी, यानी कि जब ये चलती थी तो बड़े बड़े सूरमाओं की धज्जियां उड़ गई थी। यानी कि जब अठारह सौ सत्तावन में जब क्रांति हुई थी तो क्या हुआ था, इस तोप ने जो है लोगों को मार दिया था, बहुत सारे लोगों को मारा था। तो वही चीज़ यहाँ बताई गई है। कंपनी बाग में हर रोज सुबह और शाम के समय बहुत से सैलानी घूमने के लिए आते हैं। तब यह तोप उन सभी को बताती है कि सन अठारह के स्वतंत्रता संग्राम में मैंने अच्छे अच्छे शूरवीरों के चिथड़े चिथड़े उड़ा दिए थे। इस प्रकार यह तो, तोप अपनी गौरव गाथा आने जाने वाले सभी लोगों को बताती है कि वहाँ पे कंपनी बाग में जितने लोग भी घूमने आ रहे हैं उनको ये चीज़ बताती है कि हाँ, जिस समय मैं अट्ठारह सौ सत्तावन में काम करती थी, जब मैं थी, तो उस समय मैंने बड़े-बड़े लोगों, जितने भी शूरवीर थे, भाई स्वतंत्रता संग्राम के समय जो है जितने बड़े शूरवीर थे उन सभी को जो है तोप से उड़ा दिया गया था। ये चीज़ वो बता रही है। प्रश्न संख्या सात है, तोप कहाँ संभाल कर रखी गई है तथा क्यों? तो तोप कहाँ संभाल के रखी गई है? कंपनी बाग में। देखिए, सन अठारह सौ सत्तावन के स्वतंत्रता संग्राम में अंग्रेजों द्वारा प्रयोग में लाई गई तोप कंपनी बाग के प्रवेश द्वार पर संभाल कर रखी गई है। जो कंपनी बाग है उसका प्रवेश द्वार यानी कि जहां से हम एंट्री लेते हैं वहां पर वो संभाल कर रखी गई है। कंपनी बाग में तोप प्रदर्शन के प्रयोग में लाई जा रही है, मतलब एग्जीबिशन उसका लगाया जा रहा है। दूर दूर से सैलानी इस तोप को देखने के लिए आते हैं, इसीलिए कंपनी बाग में तोप रखी गई है। लोग ये जानने आते हैं, देखने आते हैं कि भाई तोप वो कैसी थी जिसने अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में लोगों के परखच्चे उड़ा दिए थे। तो उस तोप को देखने के लिए लोग कंपनी बाग में आते हैं, इसीलिए इसे उसके प्रवेश द्वार पर रखा गया है। प्रश्न संख्या आठ है, सन अठारह सौ सत्तावन की तोप का क्या आश्रय है, यह किसकी प्रतीक है? तो अठारह सौ सत्तावन की जो क्रांति है इसका क्या प्रतीक, उस समय किसका था? ब्रिटिश शासन था। तो ये किसका, किसका प्रतीक हुई? ये ब्रिटिश शासन की प्रतीक हुई, क्योंकि उनके द्वारा लगाई लाई गई ये तोप थी और चली किस पे थी? भारतीयों पर चली थी। तो ये प्रतीक उस समय जो शासन विराजमान था यहाँ, ये उसके प्रतीक के रूप में रखी गई है कि किस तरीके से इस विद्रोह, इस तोप ने अठारह सौ सत्तावन में हुई क्रांति का विद्रोह किया था, विनाश किया था। अठारह सौ सत्तावन की तोप का आश्रय ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी द्वारा सन अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में प्रयोग की गई तोप से है, जिसने आज़ादी की कामना करने वाले भारतीय सैनिकों को मौत के घाट उतार दिया था। उस समय जिन लोगों ने इसकी कामना, आज़ादी की कामना कर रहे थे, उन लोगों को इस तोप ने उड़ा दिया था, मार दिया था। कंपनी बाग में प्रदर्शन हेतु रखी गई यह तोप अंग्रेजों द्वारा किए गए अत्याचारों का प्रतीक है। किस चीज़ का प्रतीक है? किस तरह अंग्रेजों ने हमारे ऊपर अत्याचार किए, इसका प्रतीक है, जिससे अनेक शूरवीरों की निर्मम तथा क्रूर तरीके से मार दिया गया था। तो कैसे मारा गया था? बहुत ही निर्मम तरीके से और क्रूर तरीके से उनको मार दिया गया था। ये अत्याचार बताया जा रहा है।
प्रश्न संख्या नौ है, जबर, धज्जे इत्यादि शब्दों का प्रयोग तोप कविता की भाषा की किस विशेषता को दर्शाता है? अब ये क्या है, ये ऐसे शब्द हैं जो हम बहुत हैवी वर्ड्स लगते हैं ना, तो ये हमारे ऊपर प्रभाव छोड़ने के लिए रखे गए हैं कि ये कभी जो है वो बहुत मजबूत, ये बताया जा रहा है। सिर्फ तोप कहकर ये चीज़ हमारे सामने जाहिर नहीं हो पाती कि ये बहुत प्रभावशाली किसी समय में रही होगी। तो इसके प्रभाव को दर्शाने के लिए क्या किया गया कि इसकी जो विशेषता बताने के लिए इन शब्दों का इस्तेमाल किया गया, जैसे जबर है, धज्जे है, इन शब्दों का। देखिए क्या है, जबर, धज्जे इत्यादि शब्दों का प्रयोग तोप कविता की भाषा को प्रभावोत्पादक यानी कि जो प्रभाव को उत्पन्न करे बनाता है। जबर और धज्जे जैसे शब्दों के प्रयोग से कवि ने तोप के भयावह एवं विनाशकारी रूप को उद्घाटित किया कि किसी समय ये तोप बहुत भयानक रही होगी, बहुत विनाशकारी रही होगी, इसको बताने के लिए उन्होंने इस जैसे शब्दों का इस्तेमाल किया है कवि ने। प्रश्न संख्या दस है, जब तोप छोटे छोटे बच्चों की सवारी से फारिग हो जाती है तब उस पर कौन क्या करता है? जब क्या होता है, तोप के ऊपर तो ऐसे बहुत है, बहुत बच्चे जो हैं वो उछलते कूदते रहते हैं, सब कुछ करते रहे, घुड़सवारी करते रहते हैं, लेकिन जब वो बच्चे नहीं होते हैं तो क्या होता है? जब वो बच्चे नहीं होते हैं तो उसके ऊपर छोटी छोटी चिड़िया जो हैं वो बैठकर गपशप करती हैं और ये गौरैया कभी कभी जो हैं उस तोप के अंदर भी घुस जाती हैं, क्योंकि अब वो तोप जो है उससे कोई डरता नहीं है। जब तोप छोटे छोटे बच्चों की सवारी से फारिग हो जाती है तब चिड़िया तोप को आराम करने का एक साधन समझकर उस पर बैठकर गपशप करती हैं और अधिक उत्साहित होकर कभी-कभी वे इसके भीतर भी घुस जाती हैं। भाई गपशप करने का मतलब है ना, चिड़िया क्या होती है, देखिए वो हमेशा एक जगह बैठेंगी, दूसरी आएगी, तीसरी आएगी, बैठ बैठ कर चीची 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 करती रहेंगी। तो उसको हमारे कवि ने क्या बोल दिया कि वो आपस में गपशप करती हैं। और कभी-कभी जो चिड़िया बहुत ही ज़्यादा शैतान होती है वो इधर उधर खोजबीन करने लगती हैं, जहाँ हम बैठे हैं वो क्या है क्या नहीं है, तो इस तरीके से वो उस तोप के अंदर भी घुस जाया करती हैं। प्रश्न संख्या ग्यारह है, तोप कविता में गौरैया द्वारा क्या बताया गया है? अब यहाँ पर इन्होंने गौरैया का जो उदाहरण दिया है कि जो तोप के ऊपर बैठकर गपशप भी करती है और कभी-कभी अंदर भी घुस जाती है, तो इसके द्वारा उन्होंने प्रदर्शित किया है कि जो है अब ये विनाशकारी तोप से कोई भी भयभीत नहीं होता, कोई नहीं डरता है। तो यहाँ पर क्या दिया है, गौरई कविता में गौरैया द्वारा बताया गया है कि आग उगलने वाली तोप से वह भयभीत नहीं होती है। वो छोटी सी गौरैया इतनी विनाशकारी तोप से अब भयभीत नहीं होती, उसे अब इस तोप से डर नहीं लगता है।
वास्तव में तोप तोप या आक्रमण के किसी समस्या का समाधान नहीं हो सकती। तो यहाँ पर कहने का मतलब किसी भी तरह की क्रांति हो, विद्रोह हो, उसको हम किसी भी तरीके से जोर जबरदस्ती से नहीं दबा सकते। तो जैसे उस समय अठारह सौ सत्तावन में हुई क्रांति हुई, उस समय दबा दिया गया, लेकिन क्या हमेशा के लिए दबाया गया? ऐसा तो नहीं हुआ। फिर से वो क्रांति उठ खड़ी हुई और हमने फिर आज़ादी प्राप्त कर ली। तो ये चीज़ बताया कि चाहे जितना बड़ा भी विद्रोह हो, उसे आप हमेशा के लिए दबा नहीं सकते हैं। प्रश्न संख्या बारह है, कंपनी बाग में रखी तोप अपना परिचय किस प्रकार देती है? अब वो किस प्रकार दे रही है, तो यहाँ पर कवि ने बड़े अच्छे सुंदर ढंग से उसको अपना परिचय व्यक्त किया है। सुबह शाम कंपनी बाग में बहुत सैलानी घूमने जाते हैं। उस समय कंपनी बाग में रखी तोप उन्हें अपना परिचय देते हुए बताती है। क्या बता रही है कि अतीत में वह बहुत सामर्थ्यवान थी। अतीत यानी कि पास्ट में वो बहुत ही ज़्यादा शक्तिशाली थी ही और तथा शक्तिशाली थी। उसने बड़े बड़े वीर सैनिकों की धज्जियां यानी चीथड़े चीथड़े उड़ा दिए थे। अब जब तोप का गोला कहीं पड़ेगा, फटेगा तो क्या होगा, मनुष्य के तो चीथड़े उड़ जाएंगे। तो वो ये चीज़ यहाँ पर रखी इसलिए गई कि बताए कि फ्यूचर मतलब पास्ट में ये कितनी शक्तिशाली थी और उस समय इसने क्या-क्या कार्य किए थे। क्योंकि तोप नहीं रखी, उसके बारे में वहाँ पर लिखा भी हुआ है कि वो किस समय ये कार्यरत थी और कैसे कार्य करती थी। इन सबका स्मरण दिलाने के लिए कंपनी बाग में तोप रखी गई, ये बताने के लिए कि अंग्रेजों ने कितना ज़्यादा अत्याचार भारतीयों पर किया था, ये बताने के लिए ये वो तोप वहाँ पर रखी गई है कि हमें कभी भी विदेशी प्रलोभनों में नहीं पड़ना है। ये हमारे लिए एक सीख के तौर पर वहाँ रखी गई है। प्रश्न संख्या तेरह है, तोप की वर्तमान स्थिति का वर्णन अपने शब्दों में कीजिए। जो तोप एक समय इतनी ज़्यादा विनाश करने वाली थी, लोगों को डराने वाली थी, वो वर्तमान स्थिति क्या है? वो शांत है, एक जगह पड़ी हुई है, उसमें कोई कार्य नहीं होता, बच्चे उस पर सवारी करते हैं, चिड़िया गपशप करती हैं, सभी कुछ ये हो रहा। तो मतलब एक समय वो इतनी विनाशकारी रहने वाली तोप आज बिल्कुल ही शांत है, उसकी उस विनाश लीला का अंत हो चुका है। सन अठारह सौ सत्तावन में जिस तोप ने अनेक स्वतंत्रता सेनानियों को मौत के घाट उतार दिया था, जिस तोप के साथ भय और क्रूर शब्द जुड़े थे, वही तोप अब कंपनी बाग के मुख्य द्वार पर मात्र प्रदर्शनी के लिए रखी है। वह अब शांत है, ना उसमें गोला बारूद भरा है और ना ही किसी मनुष्य की जान ले सकती है। अब उसके आसपास बच्चे और पक्षी ये आदि निर्भय होकर खेलते हैं। तो आज उसकी स्थिति क्या है, वो पूरी तरीके से निर्भय, वो मतलब शांत हो चुकी है, कोई विनाश नहीं कर सकती, कोई गोला बारूद उसके पास नहीं है और सभी उससे निर्भय रूप में है, यानी कि कोई भी उससे डरता नहीं है।
प्रश्न संख्या चौदह है, तोप कविता हमें क्या संदेश देती है? अब ये तोप कविता हमें कई तरीके के संदेश देती है कि चाहे जितना अत्याचारी आदमी हो, व्यक्ति हो, शासन हो, उन सभी का अंत होता है। ठीक है, एक समय ऐसा आता है कि वो उसको उसका अंत होना निश्चित होता है। दूसरा, यहाँ पर वो हमें बताता है कि अंग्रेज़ों ने किस तरीके से हमारे ऊपर अत्याचार किया। दूसरा एक संदेश देता है कि कभी हमें विदेशी चीज़ों के प्रलोभन में नहीं फंसना चाहिए। ये बाहर से बहुत चकाचौंध वाली होती हैं, पर अंदर से ये कहीं ना कहीं हमें खोखला कर रही होती हैं। तोप कविता हमें ये संदेश देती है कि अत्याचारी, क्रूर और निर्मम शासक का एक ना एक दिन अंत अवश्य होता है, जैसे इस तोप का हुआ। आज ये तोप बच्चों तथा पक्षियों के मनोरंजन का साधन बनकर बनकर रह गई है। कविता ये संदेश देती है कि अनाचार, अत्याचार, अन्याय करने वाले चाहे कितने ही शक्तिशाली क्यों ना हो, उन्हें एक दिन जनशक्ति के सामने हार माननी ही पड़ती है। यानी कि कोई कितना भी शक्तिशाली ना हो, क्यों ना हो, एक व्यक्ति हो, शासन हो, कोई भी हो, लेकिन एक वक्त ऐसा आता है कि जो जनमानस की शक्ति होती है, यानी कि जो लोगों की शक्ति होती है, उसके आगे उन्हें झुकना पड़ता है। अब देखिए उस समय क्या था, जब अंग्रेज थे तो वो अपना अत्याचारी शासन कर चलाते थे, ठीक है, चारों तरफ ही उनका शासन था, लेकिन तब भी भारतीय जनता के एक होने और मिलकर विद्रोह करने के कारण उनके शासन का अंत हुआ और उन्हें जाना पड़ा। तो यहाँ पर ये चीज़ है कि अगर हम एकजुट होकर किसी चीज़ के लिए मांग करते हैं, कोशिश करते हैं, तो वो चीज़ ज़रूर पूर्ण होती है। प्रश्न संख्या पंद्रह है, कंपनी बाग और तोप को विरासत मानकर सुरक्षित रखने जाने का कारण अपने शब्दों में बताइए। कंपनी बाग जो बनाया गया था वो किस लिए? अंग्रेजों के विचरण करने के लिए बनाया था, घूमने फिरने के लिए, आनंद लेने के लिए बनाया गया था। और तोप क्यों थी वहां पर? वो भारतीयों का विनाश करने के लिए बनाई गई थी। तो ये चीज़ हमें सीख देने के लिए वहां पर रखी गई है विरासत के तौर पे कि देखिए कि जब आपने विदेशी चीज़ों के प्रलोभन में फंसे तो आपकी क्या गत हुई, ये सीख दी जा रही है। तो देखिए क्या इसको कैसे लिखेंगे। प्रस्तुत कविता में कंपनी बाग और तोप दोनों को विदेशी शक्ति की विरासत के रूप में दिखाया गया है। पहले इन दोनों को शक्ति का प्रतीक माना जाता था। ये जो क्या थे, ये अंग्रेजी शासन की शक्ति के प्रतीक थे, लेकिन स्वतंत्रता मिलने के पश्चात इन्हें भारतीय जनता के मनोरंजन के साधन के रूप में सजाया संवारा गया। पहले जहां ये अंग्रेजी शासन की शक्ति को बता रहे थे, वहीं आज क्या है, ये भारतीय जनता के मनोरंजन को दर्शा रहे हैं।
ईस्ट इंडिया कंपनी ने तोप का प्रयोग भारतीय जनता के संघर्ष को कुचलने के लिए किया। इसके द्वारा अनेक स्वतंत्रता सेनानियों को मृत्यु के घाट उतारकर भारतीयों को भयभीत करने का प्रयास किया गया। अब क्या हुआ था, जब क्रांति हुई थी तो जो है भारतीय लोगों को इससे मारा गया था। मारने का उनका संदेश क्या था कि जो भारतीय जनता है वो उनसे डरे और इस तरह के विद्रोह ना करे, इसीलिए उसको इस्तेमाल किया गया। ये दोनों विरासतें तोप और कंपनी बाग हमें विदेशी शक्तियों के प्रति सावधान करती हैं तथा संदेश देती हैं कि हमें विदेशी आकर्षण में नहीं फंसना चाहिए। तो ये जो विरासतें जो कभी शक्ति का प्रतीक हुआ करती थी, आज वो ये बता रही हैं कि आप सीख लीजिए कि हमें विदेशी चीज़ों के प्रलोभन में नहीं फंसना है, क्योंकि ये हमें कहीं ना कहीं गुलाम बना देती हैं। ये सीख है, आप हमेशा ध्यान रखिए। यहाँ पर आप ये भी चीज़ देख सकते हैं कि आप परिवार को ले सकते हैं कि हमें हमेशा अपने परिवार को समझना है। बाहर के बहुत से लोग हमारे परिवार में मतभेद पैदा करने के लिए, तोड़ने के लिए बहुत से एक दूसरे से लगाई बुझाई का काम करते हैं, तो उनसे सावधान रहना है आपको, क्योंकि अंग्रेज़ों ने भी डिवाइड एंड रूल वाला फॉर्मूला अपनाया था। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है कि विदेशों, विदेशी चीज़ें और विदेशियों से या बाहरी लोगों से फिर विश्वास करने से अच्छा है अपनों पर विश्वास करिए, ये पहले ज़रूरी होता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 16, क्या दिया गया है? कवि शरारती बच्चों और पक्षियों का वर्णन करके क्या बताना चाहता है? अब उन्होंने शरारती बच्चों का भी उल्लेख किया वहां पे कि तोप के ऊपर वो शरारती बच्चे खेलते हैं। फिर उसके बाद उन्होंने दूसरा एक उल्लेख किया, चिड़िया उनके ऊपर गपशप करती हैं। अब वो यहाँ पर ये क्या बताना चाहिए, यहाँ पर बताना चाह रहे हैं कि अब वो तोप जो है जो कभी विनाश करती थी, अब उससे कोई भी डरता नहीं है। कवि शरारती बच्चों और पक्षियों का वर्णन करके निम्नलिखित बातें बताना चाहता है। अब वो क्या बता रहे हैं, सबसे पहले हम देखेंगे बच्चे। बच्चे कंपनी बाग के मुख्य द्वार पर लगाई गई तोप पर घुड़सवारी करते हैं। उस तोप से अपना मनोरंजन करके जैसे वह जैसे यह दर्शाना चाहते हैं कि कभी शक्तिशाली रही ये तोप भी अब उनके लिए खेलने या मनोरंजन की वस्तु बन गई है। तो कहने का तात्पर्य ये क्या है, एक समय ये तोप बहुत विनाशकारी थी, लेकिन अब क्या है, ये बच्चे, अब बच्चे क्या होते हैं, किसी भी चीज़ से जल्दी भयभीत हो जाते हैं, डर जाते हैं। इधर हम लोग तेज आवाज़ से भी बोले तो देखो डर जाते हैं। अब तोप तो समझो कि वो तो ब्लास्ट कर देती है, लोगों को मार देती है। तो ये चीज़ हम यहाँ पर बताने की कोशिश की गई है कि वो ये तोप पर खेल कर वो ये दर्शाना चाह रहे हैं कि अब ये तोप किसी काम की नहीं रही, अब इससे कोई नहीं डरता है, अब ये हमारे लिए सिर्फ मनोरंजन है, एक खिलौना है। कभी लोगों को मारने वाली तोप आज अपने विनाश, अपने पूरे जितनी भी शक्तिशाली स्वरूप है, अपने सामर्थ्य को पूरी तरीके से खो चुकी है।
जब चिड़िया तोप पर बैठकर आपस में गपशप करती हैं तो इसका अर्थ यह है कि अब इन्हें इनकी विनाशकारी तोप से तोप से कोई भी भय नहीं। अब तोप, जब चिड़िया उसके ऊपर बैठती हैं, अब चिड़िया देखो एक हल्की सी आवाज़ करो तो वो उड़ जाती हैं, यानी कि वो जो है बहुत ही सेंसिटिव जो है बर्ड्स होती हैं, किसी भी तरह की आवाज़ होती है तो उड़ जाती हैं। तो वो चीज़ यहाँ पर बताई गई कि ये कभी इतनी आवाज़ करने वाली, विनाश करने वाली तोप, आज हमें इससे बिल्कुल डर नहीं लगता, क्योंकि हमें पता है कि ये बिल्कुल निष्क्रिय हो चुकी है। इसलिए यहाँ पर कवि ने इन दोनों का उदाहरण देकर ये प्रस्तुत किया है। बच्चे और चिड़िया तोप पर बैठकर इस बात को बताना चाहते हैं कि सामूहिक आंदोलन द्वारा बड़े बड़े क्रूर निर्मम शासकों को भी पराजित किया जा सकता है। अगर हम एकजुट हो जाएं और हम संघर्ष करें तो चाहे जितना भी शक्तिशाली शासन हो हम उसको पराजित कर सकते हैं, जैसा कि हमने किया भी है, हुआ है ना। अंग्रेजी शासन कितना क्रूर और अत्याचारी था, लेकिन जब हम भारतीय जनता एक हुई तो उस क्रूर और अत्याचारी शासक को भी ये देश छोड़कर जाना पड़ा। जन सामान्य ने इस बात को भी सिद्ध कर दिया है कि उसे हथियारों के बल पर लंबे समय तक दबाया नहीं जा सकता। लोगों के आंदोलन ने ये बताया कि हमारी अगर आवाज हम उठाते हैं तो उसे आप हथियारों के बल पर ज्यादा समय तक दबा नहीं सकते। थोड़े समय के लिए जरूर दबा देंगे। जब देखिए अठारह सौ सत्तावन में क्रांति हुई तो उस समय तो उस क्रांति को निष्क्रिय कर दिया गया, लोगों को दबा दिया गया, लेकिन क्या वो दबी? फिर कुछ समय बाद वो उठ खड़ी हुई और ऐसी उठ खड़ी हुई कि आखिरकार अंग्रेजों को ये देश छोड़कर जाना पड़ा। समय सदा एक समान नहीं रहता। यह आवश्यक नहीं कि जो आज शक्तिशाली है वो भविष्य में भी शक्तिशाली बना रहे। देखिए, जो समय है वो हमेशा परिवर्तित होता रहता है। आज हमारे पास अगर सब कुछ है तो कल जरूरी नहीं है कि वो रहे, और आज अगर नहीं है तो जरूरी नहीं है कि कल भी नहीं रहेगा, कल आ सकता है। तो ये चीज बताता है कि आज अगर आपके हाथ में पावर है तो जरूरी नहीं है कि कल भी आपके हाथ में पावर रहेगी। तो वो पावर जो है वो बदलती रहती है, दूसरे के हाथ में चली जाती। आज आप शक्तिशाली हो पर कल शक्तिशाली रहोगे ऐसा कोई जरूरी नहीं है। प्रश्न संख्या सत्रह है, समय के साथ तोप की स्थिति में बदलाव आ गया, इस कथन को स्पष्ट कीजिए। अब समय के साथ तो बदलाव आया। अठारह सौ सत्तावन की जब क्रांति हुई तो क्या हुआ, उसने कितने लोगों को मारा, सब किया, लेकिन आज क्या है, आज चुपचाप एक प्रदर्शनी ही बनी हुई रखी है, एक प्रदर्शन का माध्यम बनी रखी है, बच्चे उस पर खेल रहे हैं, चिड़िया उस पर गपशप कर रही है। तो अब स्थितियां क्या से क्या हो गई, क्या थी स्थिति और अब क्या हो गई। हम्म एक समय था जब तोप अत्यंत शक्तिशाली और सामर्थ्यवान थी। यह सन अठारह सौ सत्तावन के स्वतंत्रता संग्राम की याद दिलाती है। उस समय ए इसने ए अनेक वीर योद्धाओं को मार गिराया था। जब स, भाई भारतीयों, जो भारतीय संग्राम के स्वतंत्रता संग्राम के जो सेनानी थे उन लोगों को मार दिया था। परंतु भारतीयों का क्रूर दमन किए जाने पर तोप जैसी शक्तिशाली जैसी शक्तियां भी दृढ़ संकल्पी भारतीयों को नहीं रोक सकी। यानी कि तोप इतना कि आदमी का आदमी गायब हो जाए, ऐसे पर खच्चे उड़ा दे, लेकिन भारतीय जो सैनिक थे, भारतीय स्वतंत्रता संग्रामी थे, वो इस बात से नहीं डरे और स्वतंत्रता संग्राम करते रहे। उन शूरवीरों के प्रयास से 15 अगस्त 1947 को भारत देश स्वतंत्र हो गया। स्वतंत्रता के पश्चात वही जबरदस्त तोप मात्र शोभा की वस्तु बनकर रह गई। आज क्या है, प्रदर्शनी की एक वस्तु बनी हुई रखी हुई है कि नहीं रखी है? अब उसे कंपनी बाग में प्रवेश द्वार पर रखा गया है कि लोग आओ और देखो कि मैं कभी शक्तिशाली थी, मगर आज मेरा स्वरूप क्या है, मैं सिर्फ एक प्रदर्शन के लिए। ये सीख दे रही है कि हमें विदेशियों से सावधान रहना है, इसीलिए इसको संभाल कर यहाँ पर रखा गया है। तो एक स्थिति क्या थी और आज उसकी क्या स्थिति हो गई है। सुबह शाम बहुत से सैलानी आते हैं और मनोरंजन करते हैं, उस तोप पे बैठते हैं, मनोरंजन करते हैं। अक्सर छोटे बच्चे उस पर बैठकर उसकी सवारी करते हैं। चिड़िया उसके ऊपर बैठकर आपस में गपशप करती हैं। गौरैयों तो शैतानी में इसके मुंह के भीतर भी घुस जाती, जहां से वो गोला निकलता था, लोगों का विनाश करता था। गौरैया क्या है, उसके मुंह के अंदर भी घुस जाया करती हैं। जो ये दर्शाता है कि अब उन्हें कभी भयानक मानी जाने वाली इस तोप से डर नहीं लगता है। एक समय बेशक यह जबरदस्त शक्तिशाली रही, रही होगी, परंतु आज उसका मुंह बंद हो गया है। एक समय था कि वो बहुत शक्तिशाली थी, लेकिन आज उसका मुंह बंद है। अतः यह स्पष्ट है कि समय के साथ तोप की स्थिति में बदलाव हो गया है और एक समय शक्ति की परिचायक तोप आज मात्र प्रदर्शनी और मनोरंजन की वस्तु बनकर रह गई। कभी समय ये बहुत ही जबरदस्त थी, शक्तिशाली थी, लोगों पर अपना आधिपत्य जमाती थी, ठीक है कि हाँ मैं हूँ, सब में सब में उसका खौफ था। लेकिन आज क्या है, वो खौफ कहाँ है? बच्चे चिड़िया जैसी एकदम कोमल और नाजुक से जो लोग हैं वो उसके ऊपर खेल रहे हैं, कूद रहे हैं, उसके मुंह के अंदर जा रहे हैं। तो ये चीज़ बता रहा है कि तुम भले एक समय विनाशकारी रही हो, लेकिन आज तुम्हारे अंदर कोई भी शक्ति नहीं है, तुम सिर्फ एक खिलौना मात्र बनकर रह गई हो। प्रश्न संख्या 18 है, विरासत से मिली चीजों की बड़ी संभाल क्यों होती है? तोप कविता के आधार पर स्पष्ट करते हुए तोप की विशेषताएं लिखिए। तो अब यहाँ पर आपको बताया गया क्यों संभाल होती है। पहली बात है, जहां वो हमारे परंपराओं, आदर्शों, हमारे पूर्वजों की जानकारी देती है, वहीं वो हमें बहुत सारी सीख भी देती है। ये सारे कारण से वो तोप की हम लोग विरासत की, उनकी गलतियों, हमारे पूर्वजों की हो रही गलतियों की हमें सीख देती है। वहीं यहाँ पर आपको तोप की विशेषताएं भी बतानी है, जो तोप रखी है कंपनी बाग में उसकी क्या विशेषताएं हैं।
विरासत में मिली चीज़ों की सुरक्षा बड़ी संभाल इस संभाल कर इसलिए होती है क्योंकि वह हमें अपने पूर्वजों से प्राप्त है। अब जैसे कंपनी बाग हो या वो तोप हो, दोनों ही हमें विरासत में मिली हैं, तो उसकी संभाल होती है ना। तो ये हम विरासत में मिली, हम सिर्फ इसकी बात नहीं करें, हमें भी अपने खानदान में पिछले दादा परदादा से अगर कोई चीज़ मिली है तो हम उसको संभाल कर रखते हैं। क्यों? क्योंकि वो हमारे हमारे पूर्वजों की ज़िंदगी के बारे में, उनकी परंपराओं के बारे में, उनकी समझ के बारे में, उनकी सोच के बारे में बहुत सारी चीज़ें हमें बताती हैं। उनका अपना महत्व है और इतिहास होता है। सन अठारह सौ सत्तावन की तोप जो कंपनी बाग में प्रवेश द्वार पर स्थित है, वह अंग्रेजों द्वारा हमें विरासत में सौंपी गई है, जिसकी संभाल भी की जाती है। भाई साल में दो बार उसको चमकाया जाता है ना, 15 अगस्त और 26 जनवरी को। यह वर्ष में दो बार चमकाई जाती है, अर्थात इसका प्रयोग दो बार किया जाता है। इस तोप ने अच्छे अच्छे वीर योद्धाओं के चिथड़े चिथड़े उड़ा दिए थे। ये यह अपने समय में बहुत जबर या शक्तिशाली थी। ब्रिटिश काल में अंग्रेजों द्वारा भारतीय स्वतंत्रता के वीर सेनानियों को इस तोप से बांधकर उड़ा दिया गया था। यानी कि उसके हमने मैंने पहले बताया कि उनके आगे उन लोगों को बांध दिया जाता था और उनको उड़ा दिया जाता था। तो यहाँ पर इस तोप की हमने विशेषताएं भी बता दी और उसकी विरासत में हम क्यों उसका ख्याल रखते हैं ये भी बता दिया। प्रश्न संख्या 19 है, तोप कविता के आलोक में विरासत में मिली चीजों के महत्व पर अपना दृष्टिकोण दीजिए। अब यहाँ पर अभी तक जो हमने बताया वो कवि के माध्यम से बताया, अब आपका अपना क्या पॉइंट ऑफ व्यू है आपको ये बताना है। देखिए क्या है, विरासत में मिली चीजों का बहुत बड़ा महत्व इसलिए होता है क्योंकि वे हमें पूर्वजों से प्राप्त होती, पूर्वजों यानी कि हमारे बहुत पीढ़ियों से हमें अब प्राप्त होती है, उनका अपना महत्व और इतिहास होता है। उदाहरण के लिए अठारह सौ सत्तावन की तोप जो कंपनी बाग के प्रवेश द्वार पर स्थित है वह हमें अंग्रेजों द्वारा सौंपी गई है, जिसकी संभाल की जाती है। इससे हमें प्राचीन सभ्यता, संस्कृति के बारे में पता चलता है, साथ ही भविष्य के प्रति सावधान रहने की प्रेरणा मिलती है। तो जहां हमें इतिहास के बारे में पता चल रहा है, प्राचीन संस्कृति और सभ्यता के बारे में पता चल रहा है, वहीं हमें आने वाले भविष्य के लिए भी सावधान किया जा रहा है। क्यों? क्योंकि देखिए आजकल तो क्या है, हम लोग तोप कहाँ, हम लोग तो टैंक्स हैं, रॉकेट्स हैं, ये सारी चीजें इस्तेमाल करते हैं, लेकिन उस समय युद्ध में तीर, भाले, तोप, ये सारी चीजें इस्तेमाल होती थी। तो ये चीज बता रही कि उस समय युद्ध कैसे होता था, अब हम लोग कैसे करते हैं। उस समय क्रांतियां होती थी तो कैसे दबाई जाती थी, आज क्रांति होती है तो कैसे हम लोग वाटर कैनन चलाते हैं, लाठी चार्ज कर देते हैं, ये सारी चीजें होती है। उस समय क्या लोगों को ही उड़ा दिया, मार दिया, खत्म कर दिया, ये होता था। और भविष्य में सावधान रहने के लिए क्या बोल रहे हैं कि आपको विदेशी प्रलोभनों से बचकर रहना है, ये सावधानी हमको बताई जाती है। जैसे अंग्रेज आए, उसी उनकी तो दोनों विरासतें हैं भाई, कंपनी बाग और तोप। ये बताया जाता है कि आपको सावधान रहना है कि भाई ये भी हमको प्रलोभन देकर भारत में आए और धीरे धीरे यहाँ पर अपना कब्जा कर लिया। तो इसी तरह हमें विदेशी चीजों के प्रति इतना प्रलोभित नहीं होना है।
प्रश्न संख्या 20 है, तोप कविता में सैलानी तोप के विषय में क्या जान पाते हैं? वो क्या जानते हैं जब वो आते हैं सैलानी, तो भाई वो प्रदर्शनी के लिए रखा है, अब वो रखा है तो वो क्या देखकर समझ पाए, क्या जान पाए, ये चीज बताना है। तोप कविता में सैलानी तोप के विषय में जान पाते हैं कि ये तोप अठारह सौ सत्तावन की तोप थी जो अब कंपनी बाग के प्रवेश द्वार पर रखी हुई है। वे उस समय में उस तोप की शक्ति के विषय में यह जान पाते हैं कि वह अपने समय में बहुत शक्तिशाली तोप हुआ करती थी, जिसके द्वारा वीर योद्धाओं के चिथड़े उड़ा दिए गए थे। तो मतलब हम ये यहाँ पर जान पाते हैं कि हमारे जो पूर्वज थे, यानी कि हमारे भारतीय स्वतंत्रता संग्रामी जो थे, उन्होंने हमें आज़ादी दिलाने के लिए कितने हद तक कुर्बानी दी थी। मतलब अपने शरीर के चीथड़े तक उड़ाना कितना पेनफुल होता है, हमें सोच कर डर लगता है। सोचो उन लोगों ने अपने देश को आज़ाद कराने के लिए अपने प्राणों तक को न्योछावर कर दिया। हम इस एहसास को समझ पाते हैं, हम इस चीज़ को जान पाते हैं कि ये तोप अत्याचारी अंग्रेजी शासकों की है, जिन्होंने हमारे ऊपर 200 साल तक राज किया और हमारे को पूरी तरीके से तबाह करके मेंटली, इमोशनली, फाइनेंशियली पूरी तरीके से डिस्ट्रॉय कर दिया था। लेकिन तब भी आज हमने अपनी शक्ति के बल पे अपने देश को कितना आगे बढ़ा लिया है। ये सारी चीज़ें हमें ये तोप के ज़रिए पता चलती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 21, क्या दिया है? अच्छे अच्छे सूरमाओं के धज्जे उड़ाने से कवि का क्या अर्थ है? अब यहाँ पर जो अच्छे अच्छे यानी कि बहुत भारतीय जो हमारे सूरमा थे उन सब की धज्जियां उड़ा दी थी उस तोप ने। तो ये चीज़ मतलब बताने का मतलब है कि जो इतने महान लोग हुआ करते थे उन लोगों को भी मारने में इस तोप ने कोई कसर नहीं छोड़ी, यानी कि इसके अंदर कोई भी इमोशंस टाइप की ये सारी चीज़ें नहीं थी। तो कवि अच्छे अच्छे शूरमाओं के धज्जे के माध्यम से कहना चाहते हैं कि भारत के पहले ये स्वतंत्रता संग्राम के बड़े बड़े क्रांतिवीरों ने जान की बाजी लगा दी थी। कंपनी बाग में रखी तोप ने उन्हें दबाने के लिए उन पर गोले चलाए थे, जिससे उन वीरों की धज्जियां उड़ गई थी। मतलब उन्होंने अपने देश को आज़ाद कराने के लिए इतना संघर्ष किया और ये तोप के गोले, जब ये तोप चली तो उसने उनके चीथड़े चीथड़े तक उड़ा दिए थे। मतलब वो बुरी तरीके से उनको डिस्ट्रॉय कर दिया था। उनके मतलब आप ये बोलेंगे शरीर के अंश तक नहीं बचे थे, क्योंकि उस तोप के आगे उस जो जैसे जो क्रांतिकारी होता था, आपको पता है कि उस तोप के आगे उनको बांध दिया जाता था और तोप चला दी जाती थी, तो आदमी जैसे एकदम फट जाता है ना, उस तरीके से वो फट जाता था। चीथड़े चारों तरफ खून मांस के लोथड़े ऐसे बिखर जाया करते थे।
प्रश्न संख्या 22 है, विरासत में मिली चीजों को संभाल कर रखने के पीछे क्या उद्देश्य है? क्यों रखा जाता है? क्योंकि हमें सीख देती हैं। जहां पूर्वजों के बारे में बताती हैं, वहीं आने वाले आने समय के लिए सीख देती हैं। विरासत में मिली चीज़ों की सुरक्षा बड़ी संभाल कर रखने के पीछे का उद्देश्य उनके महत्व और इतिहास को समझना होता है कि उनकी क्या इंपॉर्टेंस है और उसका क्या इतिहास रहा है, क्योंकि वह हमें अपने पूर्वजों से प्राप्त होती हैं। उदाहरण के लिए अठारह सौ सत्तावन की तोप जो कंपनी बाग के प्रवेश द्वार पर स्थित है, वह हमें अंग्रेजों द्वारा सौंपी गई जिसकी संभाल की जाती है। तो यहाँ पर वो बताते हैं कि ये जो अंग्रेजों के द्वारा ये तोप कभी काम में लाई जाती थी, वो हमें बताती है कि उस समय क्या हुआ था। ठीक है, ये चीज़ हमें अब बताती है। तो ये तोप का इतिहास जो है हमें वो तोप बता रही है। प्रश्न संख्या 23 है, वे बताती हैं कि दरअसल कितनी भी बड़ी हो तोप, एक दिन तो होना ही है उसका मुंह बंद। इन पंक्तियों का भावार्थ, अब आपको इसका अर्थ बताना है। तो यहाँ पर क्या दिया है कि ये जो चिड़िया उसके अंदर घूमती रहती हैं वो क्या बताती हैं कि भाई दरअसल कितनी भी बड़ी तोप हो, अर्थात कितना भी बड़ा अत्याचारी हो, एक दिन उस तोप का मुंह बंद होना अर्थात उस अत्याचारी का एक दिन अंत निश्चित होता है। ये चिड़िया वो उस तोप के ऊपर बैठकर या घुसकर बताना चाहती हैं। गौरैया चिड़िया तोप के अंदर प्रवेश करके ये बताती हैं कि शक्तिशाली व्यक्ति का समय बदलने पर उसकी स्थिति तोप जैसी हो जाती है। यानी कि कभी बहुत स्ट्रांग रहा व्यक्ति, जब उसका समय बदलता है तो वो बिल्कुल तरह निष्क्रिय हो जाता है, खाली एक प्रदर्शनी का माध्यम रह जाता है। बड़ी से बड़ी तोप का मुंह एक दिन बंद होता है, वह किसी योग्य नहीं रह जाती, एक चिड़िया भी उससे भय नहीं खाती। अतः उसकी ताकत पर घमंड नहीं करना चाहिए क्योंकि वह हमेशा नहीं रहती। तो हमें बेसिकली किसी ऐसी चीज़ पे घमंड नहीं करना चाहिए, क्योंकि हमें घमंड करना ही नहीं चाहिए, किसी चीज़ पे घमंड नहीं करना चाहिए, क्योंकि कोई भी चीज़ हो वो हमारे पास हमेशा के लिए नहीं रह सकती है। तो आपको घमंड करना है, अपनी शिक्षा पर घमंड कीजिए जिसे हमसे कोई नहीं छीन सकता। हमारे पास पैसा है, ताकत है, ये सारी चीज़ों पर हमें कभी भी घमंड नहीं करना चाहिए। ये चीज़ हमें वो चिड़िया, छोटी छोटी चिड़िया हमें बताती हैं। प्रश्न संख्या 24 है, यहाँ पर भी पंक्तियां हैं क्या। अब तो बहरहाल छोटे लड़कों की घुड़सवारी से अगर यह फारिग हो तो उसके ऊपर बैठकर चिड़िया ही अक्सर करती हैं गपशप। इन पंक्तियों का भावार्थ क्या है? अब इन पंक्तियों के माध्यम से क्या बताया जा रहा है कि भाई अगर ये बच्चे जो घुड़सवारी करते हैं उस तोप के ऊपर, अगर वो हट जाते हैं तो फिर चिड़िया उनके ऊपर गपशप करने के लिए बैठ जाती। मतलब अब ये सिर्फ तोप जो है कभी विनाशकारी रही होगी, लेकिन आज ये मात्र एक खिलौना बनकर ही रह गई है।
तोप नामक कविता पाठ के माध्यम से बदलती हुई परिस्थितियों में तोप की दशा का वर्णन करते हुए कवि श्री वीरेंद्र डंगवाल कह रहे हैं कि तोप का उपयोग वर्तमान हालात में छोटे बच्चों द्वारा घुड़सवारी के रूप में किया जाता है। जब बच्चे इस खेल से निपट जाते हैं तब तोप के ऊपर चिड़िया आकर हम आकर हमेशा बातचीत करती हुई दिखाई देती हैं। तो वो तोप जो है अब सिर्फ जो है बच्चों के खेलने या चिड़ियों के गपशप करने का एक जरिया बनकर रह गई है। प्रश्न संख्या 25 है, कंपनी बाग में रखी तोप क्या संदेश देती है? अब कंपनी बाग में जो ये तोप रखी है ये हमें संदेश क्या दे रही है? कंपनी बाग में रखी गई तोप यह सीख देती है कि जो वर्तमान है उसे वह आगे चलकर भूतकाल में बदल जाएगा, यानी कि जो आज प्रेजेंट है वो हम आगे बढ़ेंगे तो ये क्या हो जाएगा, ये पास्ट बन जाता है। वह काल एक इतिहास के रूप में कहलाएगा। जो आज समय है वो क्या इतिहास बन जाता है। शक्तिशाली कल के परिवर्तित होने पर आने वाला कल कमजोर और निर्बल हो जाएगा। अब हम मान लीजिए अभी पावरफुल हैं तो आने वाले समय में क्या होगा, हम इतने ज्यादा शक्तिशाली नहीं रहेंगे। इसको आप ऐसे एक प्रैक्टिकली माध्यम से, आज हम यंग हैं, हमारे अंदर उतनी शक्ति है, लेकिन जैसे जैसे समय बढ़ेगा हम ओल्ड एज में आ जाएंगे, हमारे शरीर में शक्ति नहीं रहेगी। उसी तरीके से एक समय जब लोगों के हाथ में पावर होती है, शक्तिशाली होते हैं, लेकिन जैसे आगे सम-, समय ब-, बढ़ता है तो वो अपनी शक्ति को खो देते हैं। कोई कितना भी शक्तिशाली हो या क्रूर हो, एक दिन उसका अंत निश्चित है। ठीक वैसे ही जैसे शक्तिशाली तोप की क्रूरता का अंत होने पर वह कमजोर रूप में कंपनी बाग में के प्रवेश द्वार पर आज बच्चों और पक्षियों के मनोरंजन का केंद्र बनी है। तो कभी शक्तिशाली रही वो तोप जो है आज क्या है, आज वो सिर्फ बच्चों और पक्षियों के मनोरंजन का साधन बनी है। माना कभी वो शक्तिशाली हो, लेकिन आज तो उसका अंत हो गया। तो यहाँ पर ये हमको संदेश दे रही है कि हमें कभी भी अपनी शक्तियों पर इतना घमंड नहीं करना चाहिए। तो इस तरीके से ये इस पाठ के सभी प्रश्न यहाँ खत्म हुए। हमने फटाफट सारी चीजें, क्योंकि ये कविता ही हमारी बहुत छोटी सी थी, लेकिन इसके पीछे का संदेश हमें बहुत कुछ बता रहा था। हमने ये पार्ट यहाँ खत्म किया, लेकिन साथ ही साथ बता दें कि Magnet Brains हमेशा आपके साथ रहता है, आपकी पढ़ाई में आपके साथ, आपकी समस्याओं में आपके साथ हमेशा खड़ा रहता है। यहाँ पर मिलने वाले सभी वीडियोस आपको 100% फ्री मिलते हैं। ये 100% फ्री वीडियोस आपको मिल रहे हैं यूट्यूब पे, हमारी वेबसाइट Magnet Brains डॉट कॉम पे और हमारा ऐप जिसे आप प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं। तीनों ही जगह आपको 100% फ्री वीडियो मिल रहे हैं। लेकिन आप अगर हमारे ऐप पर और वेबसाइट पर आते हैं तो यहाँ पर आपको हर एक चीज़ सिस्टमेटिक ढंग से अरेंज मिलेगी। एक वीडियो देखने के बाद आपको ईजिली दूसरा वीडियो भी मिल जाएगा कनेक्टेड। तो कोई ऐसा नहीं है कि एक वीडियो देखने के बाद हम परेशान हों, इससे कनेक्टेड वीडियो हमें कहाँ मिलेगा।
यहाँ पर आपके लिए हर एक चीज़ class wise, subject wise, book wise, chapter wise, topic wise, pattern wise, हर एक चीज़ टोटली अरेंज है। तो यहाँ आइए और बहुत ही आसानी से अपनी पढ़ाई करिए बिना किसी परेशानी के। तो जुड़े रहिएगा हमारे साथ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। Thank you for watching, bye bye.